नमस्कार मैं हूँ अन्शितर शिवास्तो और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल न्यूज 81 एंटर्टेन्मेंट आइए ले चलते हैं आपको एक विशेश रिपोर्ट के तरह मैं राजकुमार बिंदल, पूरर दक्ष, पेपर मर्चंट असोसेशन दिल्ली, हमारे यह साल यो तीन साल के बाद इलेक्शन हो रहे हैं, तीन-ë रासाल के बाद इलेक्शन हो रहे हैं, और इसके अंदर अमारे ब्रे असोसेशन व्यपाजियों गहित के लिए बहुत relationships कर चुकी है और आगे भी लड़ती दार्ट के लिए जैसे सीलिंग का मसला था सीलिंग के लिए बड़ी दिक्कत आ रही थी तो हम लोग अगर एक्ष्ण में जीतते हैं तो इन ही लोगों को पहिंदी इन ही मुद्डों को पहले प्राइस्ट पर उठाएंगे और लो दोनों तीनों मुद्धों की हो, में समझसय का हल करवाएंगे. आजकल एक थी समझसय भी आ रही है, जिसके अंदर बड़ी दिक्कत आ रही है वेपारियों को. वो जीस्टी की है, कि जीस्टी के अंदर जो कंपलाइस करना नो बड़ा त्रे डाका में. GST वैसे अच्छा वेपारियों पर ठीक है लेकिन कम्प्लाइंस बहुत दिक्कत है छोटी-छोटी गलतियों पर फारम भरने की गलतियों पर दुनिया भर के प्रलिंटिया लगना और इसे जो हैना काविजी कारवाई बढ़ना इसे पूरे वेपारी बहुत परेसान है और सरकार के पास कहीं नहीं है तो हमारे वेपारियों ने सारे ग्रीन बेल्ट में जो हैंने थोड़ा काम कर रखा है तो हम सरकार से यह उम्मीद करते हैं और यह अपील करेंगे कि उस सारी ग्रीन बेल्ट को रेगुलाइज कर दे और वेपारियों को अपना काम करने दे जो उन पिताजी बहुत प्राणे हमारी एसोसेशन से जुड़े हैं बोट ही एक्टिव मेंबर हैं, प्यूज जी अमारे बीच में हैं, यह इनकी बहुत परानी फरम, यह दिली के अंदर 60 साल परानी फरम है, मतलब एक सामन जिसे बनाया कुछ इसके अंदर पराने कुछ नहीं मिलके, कुछ लोग हमारे को गाइड करेंगे, कुछ लोग काम करें से बात करके हम GST को जो इसकी कम्प्लाइंस है, इसको एजी कराएंगे, एक फरम के ओपर सारी रिटन आये, एक फरम से हमारा काम चालो हो जाए, और वेपारी टेक्स देने से नहीं कबराता, वेपारी टेक्स देता है, लेकर उसको कागजी कारवाई से बड़ी समंतर लगत इस आजमी को पैसे लेने है, उनका पैसा रुख जाता है, सारा वेपार रुख जाता है, उनके टरनोर खराब हो जाती है, इससे बड़ा नुक्सान हो रहा है, हमारे मेन दो ही मुद्दे रहेंगे, बकि अभी हमारे और साथी लोग अपने मुद्दे बताएंगे, दो करता हूं, और इसमें हमारे मेन, हमने जो टिम बनाई है, वो युवा से लेके और बुजूर्ग तक बनाई है, इसमें सभी तरह के लोग हैं, सभी उमर के लोग हैं, जिससे की सब एक दूसरे के साथ जूड़के हम काम कर सकें, हमारे मेन समस्या पुरानी दिली के जाम की है पुलिस की है, वहाँ पे रोद ताले हैं, हमारी पुरानी दिली में रोद तूटते रहते हैं, हर जगे तूट रहे हैं, तो उससी समस्या को भी दूर कराना है, डीडिये के समस्या है हमारी में, गाजीपूर के अंदर वो भी समस्या दूर कराना है, और फिर अब समस्या क्या व्यपार हमारा एक ही जगह इस्तापीद हो जाए और हम टीम स्वास्तिक की तरह से आपको ये स्वासन दिलवाते है कि हमारी करणी और कत्ञी में फ़रक नहीं होगा इसलिए परिवर्तन बहुत जरूरी होगा तो मैं ये चाहूँगा कि आपके परिवर्तन करके आपको विजाई बनाएं, बहुत बहुत दन्यवाद आप आप शबीगा। अपको ये गोवर्नमेंट को ये सोचना चीए, जैनेरेसेंट चेजरी उरी है, जिसमें उसका मन आपको काम करने दिया जाए, तो उस चीज की भी हमें यूज में दिक्कत नाए, कोई भी हम काम वहाँ पे करें, हर्ज काम वहाँ आपको अलाओ होना चीए, ऐसा निया थी तो इस परकार हमारे बजार में भी शादी कार्ट के लिए हमारे वहां पे महिला ही आती हैं तो हम सरकार से प्रयास करेंगे अपना अतक प्रयास करेंगे कि हम अच्छे से अच्छे वाश्रूम बनाएं पार्किंग की विवस्ता करें जो गाड़ी आने में दिक्कत होती है जो बाहर से गाड़ी आपनी लेके आते हैं वहां गाड़ी पुरानी दिली में कोई गाड़ी ले जाना पसंद नहीं करता तो हम कोई न कोई ऐसे स्थान करेंगे कि टीम स्वास्तिक को पूरी टीम को चुनके लाएं चुनके लाएंगे तो हम अपनी असानी से अपना काम कर सकेंगे जिससे कि हमें भी तकलीब नहीं होगी और कॉंटो वर्सी भी नहीं बनेगी तो मैं पेपर एसे सिजन के सभी जितने भी हमारे मेंबर से उनसे करूआ कि पूरी टीम स्वास्तिक को वोड़ देकर विजय बनाएं अगर अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो देरना कीजिए और अभी लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए तो दर्शुकों आज के लिए बस इतना ही देखते र